Hello friends, welcome you all Agrim Shiksha. बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का AGRIM SHIKSHA प्लेटफॉर्म पर and very very good evening सभी को, वेरी वेरी गुड इवनिंग सभी को नमस्कार, सभी को प्रणाम। और आज हम लोग बात करेंगे भाई ssc cgl 2023 का जो आपका एग्जाम कंडक्ट हो रहा है फोर्टीन्थ जुलाई को होने वाला है, आप सभी को पता है, ठीक है। और आप सबको ये भी पता है कि अब आपके पास ज़्यादा समय नहीं है। जितने भी बिगनर्स हैं उनके लिए क्या सही रणनीति होनी चाहिए, क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, स्पेशली जीके एंड जीएस के अंदर, है ना, क्योंकि बहुत वास्ट सब्जेक्ट है। कभी भी आप लोग इस बात को मानते होंगे, मतलब कि आपने कभी भी ये चीज़ तो ज़रूर सुनी होगी कहीं ना कहीं कि जीके का जो पोर्शन है, है ना, कभी भी कोई भी पूरा नहीं पढ़ सकता एक बार में, क्योंकि भाई, भाई क्या है, अथाह है, वास्ट है, है ना। लेकिन हमें इससे मतलब नहीं है कि हमें पूरा का पूरा पढ़ना है, हमें इससे मतलब है कि हमें syllabus में क्या-क्या टॉपिक्स दिए हैं, हमें क्या-क्या टॉपिक्स को पढ़ना है, कौन-कौन से ऐसे टॉपिक्स को कवर करना है जहां से एग्जामिनर क्वेश्चंस पूछता ही पूछता है, है ना। स्पेशली बिगनर्स इस चीज़ पर ध्यान देंगे क्योंकि उनके पास समय कम है, आपके पास सिर्फ 25 डेज है, है ना। इसीलिए हमने आपके 25 डेज का प्लान बना है, एक स्ट्रैटेजी बनाई है, एक रणनीति बनाई है, जिसके अकॉर्डिंग आप लोग चलेंगे तो आप लोग बिल्कुल क्या कर सकते हैं, जो आपका टीयर 1 एग्जाम है, प्री एग्जाम जो है ssc cgl का, एक बार में क्वालिफाई कर सकते हैं, राइट। चलिए भाई, तो नेक्स्ट देख लेते हैं कि जीएस के बारे में बात करते हैं। बच्चे कितने, तो यहाँ पर 25 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो कि 50 मार्क्स के होते हैं, ठीक है। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर आप लोग जानते होंगे कि भाई इंपॉर्टेंट क्या आता है आपका करंट अफेयर्स, है ना। करंट अफेयर्स की बात करेंगे। अब करंट अफेयर्स में क्या-क्या टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं, मेन देखिए योजनाएं हो गई आपकी, है ना। और डेली की जो करंट अफेयर्स होती है, डेली की डेली की जो करंट अफेयर्स होती है उसमें आपको क्या-क्या पढ़ना है। डेली अगर करंट अफेयर्स पढ़ेंगे बच्चे आपको याद भी नहीं रहेगी, लेकिन मेन कुछ ऐसे यहाँ पर टॉपिक होते हैं जो आप आराम से पढ़ सकते हैं, जैसे कि आपके हो गए प्राइजेस, है ना। जैसे कि आप पढ़ेंगे प्राइजेस के बारे में बच्चे, प्राइजेस अब कौन-कौन से हो गए, नोबेल हो गया, राइट। अब बात करेंगे किसकी, नोबेल प्राइज की, ठीक है ना। अब बात करेंगे किसकी बच्चे, भारत रत्न की, राइट, भारत रत्न हो गया, ठीक है। अब बात करेंगे किसकी, साहित्य अकादमी पुरस्कार की, साहित्य अकादमी पुरस्कार, ठीक है। ये कुछ ऐसे अवार्ड्स हैं, जितने भी प्राइजेस हैं अवार्ड्स हैं आपसे पूछे ही जाते हैं, ठीक है। दूसरा करंट अफेयर्स में आप बात करेंगे किसकी बच्चे, स्पोर्ट्स की, खेल की। खेल से यहाँ पर प्रश्न बनता ही बनता है, ठीक है, खेल से यहाँ पर प्रश्न बनता ही बनता है। जैसे कि आपसे पूछ लिया जाएगा कि राष्ट्रमंडल खेल जो है 2022 में किस जगह पर कराए गए थे और भारत का क्या स्थान रहा, ठीक है। दूसरा टॉपिक क्या हो जाएगा बच्चे इसके अंदर, जहां से क्वेश्चन पूछा जाता है, इंडेक्स हो गए, है ना, इंडेक्स हो गए बच्चे। इंडेक्स से हमेशा सूचकांक, जिसको आप लोग क्या बोलते हैं बच्चे, सूचकांक बोलते हैं, ठीक है ना, सूचकांक यहां से क्वेश्चन प्रश्न बनता है। अगर बात करें कि आप और क्या होता है, सैन्य अभ्यास, राइट, जितने भी सैन्य अभ्यास हैं, जितने भी आपके मिलिट्री एक्सरसाइजेस हो गई, ये भी आपसे पूछे जाते हैं। तो ये कुछ टॉपिक ऐसे हैं, अगर आप पढ़ लेंगे करंट अफेयर्स के अंदर तो आप बेशक पेपर को क्या कर सकते हैं, क्वालिफाई कर सकते हैं, ठीक है। ये हो गया बच्चे आपके करंट अफेयर्स का, क्लियर।
नेक्स्ट पर चलते हैं आपका स्टैटिक। स्टैटिक पोर्शन की जब हम बात करते हैं, स्टैटिक पोर्शन, ठीक है, जीके का जो स्टैटिक पोर्शन है, कितने सब्जेक्ट्स आते हैं इसके अंदर, कितने सब्जेक्ट्स आते हैं आप बताएंगे कि मैम पॉलिटी हो गया, ठीक है, क्या हो गया बच्चे, यहाँ पर आपका पॉलिटी हो गया। अब पॉलिटी की बात कर लेते हैं। पॉलिटी में आपको मेनली क्या पढ़ना है, पॉलिटी तो बहुत है, बहुत सारी है, है ना। अगर आप लक्ष्मीकांत लेकर के बैठेंगे आप कवर नहीं कर पाएंगे, आपके पास टाइम कम है, आपको मेन मेन क्या पढ़ना है, तो आपको बच्चे ज्यादातर जो आपसे पूछा जाता है फंडामेंटल राइट्स, है ना, फंडामेंटल राइट्स बच्चे सारे आर्टिकल्स याद होने चाहिए आपको, ठीक है। फंडामेंटल राइट्स के बारे में आपको सब पता होना चाहिए। दूसरा बच्चे आपसे पूछ लिया जाता है फंडामेंटल ड्यूटीज के बारे में, है ना। ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको पॉइंट्स बता रही हूँ, टॉपिक्स बता रही हूँ, जहां से क्वेश्चन पूछा ही जाता है, राइट। अमेंडमेंट्स बहुत पूछे जाते हैं बच्चे, अमेंडमेंट्स बहुत पूछे जाते हैं, ठीक है ना। जैसे कि आपका एक अमेंडमेंट है 42, है ना, बयालीसवां संविधान संशोधन जिसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं, उससे भी पूछा जाता है। जीएसटी से बहुत ज्यादा क्वेश्चंस आ रहे हैं आपके, राइट। तो आपको अमेंडमेंट्स पढ़ने ही होंगे, ठीक है। जैसे कि जम्मू एंड कश्मीर का आप लोग अमेंडमेंट जरूर पढ़ेंगे, अब उसको क्या कन्वर्ट कर दिया गया, केंद्र शासित प्रदेश कन्वर्ट कर दिया गया, तो उसके लिए भी कोई ना कोई अमेंडमेंट जरूर हुआ होगा, ठीक है। तो ये जो अमेंडमेंट्स है ये आपको पढ़ने ही पढ़ने हैं। सेकंड सब्जेक्ट की बात कर लेते हैं, स्टैटिक में क्या हो जाएगा आपका बच्चे, हिस्ट्री हो जाएगा। क्या हो जाएगा, हिस्ट्री हो जाएगा। अब हिस्ट्री में आप सभी लोग जानते हैं कि क्वेश्चंस जो हैं धीरे धीरे यहाँ से वेटेज जो है हिस्ट्री का कम होता जा रहा है, ठीक है। ये भी तीन पार्ट्स में आपको पढ़नी होती है, ये भी बच्चे तीन पार्ट्स में पढ़नी होती है। एंशिएंट हो गया, क्या हो गया बच्चे, एंशिएंट हो गया, राइट, मेडाइवल हो गया, ठीक है, मेडाइवल हो गया, और यहाँ पर बच्चे मॉडर्न हो गया। अगर आपके पास टाइम नहीं है, मत पढ़िए आप एंशिएंट, मत पढ़िए आप मेडाइवल, लेकिन आप मॉडर्न जरूर पढ़ लीजिए, क्योंकि यहाँ से बच्चे आपके टू टू फोर क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं, ठीक है ना। टू टू फोर क्वेश्चंस तो पूछ ही लिए जाएंगे आपके मॉडर्न से अगर आप बात करें, ठीक है। मेडाइवल से भी आपका हो सकता है कि एक क्वेश्चन पूछ लिया जाए, एंशिएंट से हो सकता है आपका एक क्वेश्चन पूछ लिया जाए, ठीक है। ओवरऑल अगर हम बात करेंगे, अगर इन दोनों पोर्शन से क्वेश्चंस नहीं आएंगे तो मॉडर्न से अकेले दो से चार क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। हिस्ट्री से अगर, अगर एंशिएंट और मेडिवल की बात करें, अगर तीनों पोर्शन में से पूछे जाएंगे तो एक एक क्वेश्चन यहां से भी जरूर पूछा जाएगा, ठीक है। क्लियर है, इतना आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो कम से कम आपको किस पर फोकस करना है, नहीं समझ में आ रहा है एंशिएंट मत पढ़िए, नहीं समझ में आ रहा है मेडाइवल मत पढ़िए, लेकिन मॉडर्न में आप कुछ कुछ आंदोलन जरूर पढ़ लेंगे जहां से क्वेश्चन बनता ही है, ठीक है ना। रॉलेट एक्ट पढ़ लेंगे 1919 बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि 1919 के आसपास बहुत ज्यादा घटनाएं हुई हैं, ठीक है। असहयोग आंदोलन हो गया आपका, 1919 रॉलेट एक्ट हो गया आपका, जलियांवाला हत्याकांड हो गया आपका, प्रथम विश्व युद्ध हो गया, ठीक है ना। बहुत सारे वहां पर आंदोलन शुरू हुए हैं उस दौरान पर, तो ये आपको पढ़ना इंपॉर्टेंट हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट सब्जेक्ट की अगर बात कर लेते हैं, आपका पॉलिटी हो गया, हिस्ट्री हो गया, इसके अंदर नेक्स्ट सब्जेक्ट क्या आ जाएगा बच्चे निकल करके, तो आपका जो पूछा जाता है क्या हो जाएगा, साइंस हो जाएगा। अब साइंस से बच्चे बहुत डरते हैं कि साइंस में भाई सारे पढ़ने पड़ेंगे हमें, है ना। क्या पढ़ना पड़ेगा, केमिस्ट्री भी पढ़नी पड़ेगी, फिजिक्स भी पढ़नी पड़ेगी, साथ में बायो भी पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। लेकिन साइंस में आप लोग एक चीज नहीं जानते क्या, कि आपको डेली लाइफ पढ़नी है, है ना, डेली।
यानी कि यहाँ पर डेली लाइफ बेस्ड साइंस जो पूछी जाती है, डेली लाइफ बेस्ड साइंस पूछी जाती है, ठीक है, डेली लाइफ बेस्ड। जैसे कि आप सभी को पता है, आप लोग सभी खाना खाते हैं, है ना, सब लोग खाना खाते हैं, तो उस खाने में जो भी आप खाना खाते हैं उससे रिलेटेड आपसे एक चीज पूछ ली जाती है, क्या, विटामिन पूछे जाते हैं, है ना। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्या बच्चे, विटामिन जरूर पूछ लिया जाएगा। कितने टाइप के होते हैं ये पूछ लेते हैं, या फिर कौन सा वाटर सॉल्यूबल है या फिर कौन सा फैट सॉल्यूबल है ये पूछ लिया जाएगा, ठीक है। कौन सा विटामिन जाके कहां पर स्टोर होता है या फिर कैसे बनता है ये भी पूछ लेते हैं। उसका रिसेप्टर बच्चे बच्चे कहां पर प्रेजेंट होता है ये भी पूछ लेते हैं। सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पर क्या पूछ लिया जाता है आपसे, डेली लाइफ से बहुत डेली लाइफ कनेक्टेड क्वेश्चंस बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। जैसे कि एलपीजी के अंदर कौन सी गैस होती है ना, गैस सिलेंडर जो होती है, गैस सिलेंडर होता है उसके अंदर की गैसेस पूछ लिया आपसे, ठीक है ना। डेली लाइफ से कनेक्ट करके अगर साइंस को पढ़ेंगे छोटे छोटे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। इंक पेन आप लोग यूज करते हैं, इंक जो है वो नीचे की तरफ ऊपर से इस तरह से क्या पूछ लेंगे आपसे, कोई थ्योरी पूछ लेंगी किस पर आधारित है आपसे, है ना, कैपिलैरिटी ऑफ लॉ पर आधारित है या बर्नौलीज थ्योरम के ऊपर आधारित है, इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लेंगे। क्लियर है? क्लियर है सभी को? इस तरह के यहाँ पर पूछ लिए जाते हैं। आपसे पूछ लेंगे मिनरल्स के बारे में, कैल्शियम के बारे में कि हड्डियों के लिए क्या जरूरी होता है, ठीक है। आपसे पूछ लेंगे भाई हीमोग्लोबिन के अंदर क्या पूछ लेते हैं बच्चे, मोस्ट कॉमन क्वेश्चन हो गया है क्या कि हीमोग्लोबिन के अंदर कौन सा मेटल प्रेजेंट होता है। इस तरह के छोटे छोटे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आपको बहुत ज्यादा साइंस के अंदर पीएचडी नहीं करनी, क्योंकि आपको नीट का एग्जाम नहीं देना, आपको ssc cgl का एग्जाम देना है, ठीक है। तो I hope कि आपको ये चीज समझ में आ गई होगी कि आपको क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है, ठीक है, क्योंकि टाइम कम है तो वही पढ़ेंगे जो एग्जाम ओरिएंटेड है, एग्जाम से क्या है, रिलेटेड है, ठीक, क्लियर। चलिए भाई, thank you so much. I hope कि आप सभी को वीडियो पसंद आई है। अगर अच्छा लगा है तो इस क्लास को, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे, लाइक करेंगे। Thank you so much.